दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन इलेक्ट्रिसिटी बिल का पेमेंट कर सकते हो, यानी कि बिजली बिल पे कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बिजली बिल पे करने के लिए google pay ऐप यूज़ करने वाला हूँ, Google Pay U P I app use करने वाला हूँ। तो अगर आपके पास google pay का यू पी आई अकाउंट बना हुआ है तो आप इस ऐप को यूज़ करके bijli bill payment कर सकते हो। अगर अकाउंट नहीं बना हुआ है तो अकाउंट कैसे क्रिएट करना है इस पर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सिंपली आप bijli bill payment करने के लिए google pay ऐप ओपन कर लोगे। google pay ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको शुरू में ही पे बिल्स ये दिखाई देता है, आप सिंपली इस पे क्लिक कर लोगे। पे बिल्स पे क्लिक करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करोगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे पेमेंट कैटेगरीज में आपको इलेक्ट्रिसिटी का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इलेक्ट्रिसिटी इस पे क्लिक कर लेना है। इलेक्ट्रिसिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑल इलेक्ट्रिसिटी सप्लायर्स का लिस्ट मिल जाता है। तो जहां से भी आपको इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई आता है इस लिस्ट में से आप अपने सप्लायर का नाम सेलेक्ट कर लोगे। आप चाहो तो सप्लायर को सर्च भी कर सकते हो उसके नाम से। अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बिल का हार्ड कॉपी भी आता है उसमें भी आपको सप्लायर का नाम मेंशन किया हुआ मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हो साइड में मैंने फिजिकल इलेक्ट्रिसिटी बिल का कॉपी लगाया हुआ है। मुझे जो बिल आता है वो आता है जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड से। तो मैं अपने हिसाब से यहाँ पे इसको सर्च कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जो भी आपके पास बिजली बिल होगा उसमें आपको एक कस्टमर नंबर मेंशन किया हुआ मिल जाता है। ये हर कस्टमर के लिए अलग अलग होता है। यहाँ पे मेरे केस में ये के नंबर है। आप भी अपने बिजली बिल पे नंबर चेक कर लोगे, कस्टमर नंबर, और यहाँ पे आपको अपना कस्टमर नंबर इंटर कर देना है। मेरे केस में यहाँ पे ये के नंबर है, के नंबर इंटर कर दूंगा। जिसके नाम से बिजली बिल आता है उसका नाम यहाँ पे निकनेम में मेंशन कर देना है। वैसे आप मेंशन नहीं भी करोगे तो चलेगा, ये ऑप्शनल है। और नीचे आपको लिंक अकाउंट इस पे क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप इस बिजली बिल वाले अकाउंट को google pay में लिंक करोगे, उसके बाद आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लिंक करने से होगा ये कि बार बार आपको ये डिटेल इंटर करने की जरूरत नहीं होगी। आगे से ये अकाउंट ऑलरेडी एडेड दिखाई देगा। बस आप हर महीने बिजली बिल जनरेट होते ही ऐप को ओपन करके डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ मैं सारा डिटेल इंटर करके अकाउंट को लिंक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सारा डिटेल इंटर करके लिंक अकाउंट पे क्लिक करने के बाद एक बार फिर से आपको अपने सारे इन्फॉर्मेशन को रिव्यू कर लेना है, अकाउंट इन्फॉर्मेशन को रिव्यू कर लेना है, जैसे कि अकाउंट होल्डर का नेम, अपना कस्टमर नंबर, निकनेम जो भी आपने इंटर किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक पॉइंट मेंशन किया हुआ है कि पेमेंट आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट होने में तीन दिन का समय लग सकता है। यहाँ पे आपको लिंक अकाउंट पे क्लिक करना है। इस तरीके से आपका बिजली बिल वाला अकाउंट google pay में लिंक हो जाता है। अब यहाँ पे जैसे ही लिंक होता है आप देख सकते हो जो भी मेरा पिछले महीने का बिल बना था वो देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको बिल डेट दिख जाता है, ड्यू डेट दिख जाता है और बिल नंबर दिख जाता है। अभी स्टेटस not paid है, आपको यहाँ पे सिंपली पे बिल पे क्लिक करना है और नीचे यहाँ पे अगेन पे पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप अपना यू पी आई पिन एंटर कर दोगे पेमेंट को अप्रूव करने के लिए और इस तरीके से आप देख सकते हो बिजली बिल पेमेंट हो चुका है। यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए वेट करना है थोड़ा। आप देख सकते हो स्टेटस पेड हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप गूगल पे ऐप को यूज करके बिजली बिल का पेमेंट कर सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर सकते हो। अगली बार से आपको कोई भी डिटेल इंटर करने की जरूरत नहीं है। आप इलेक्ट्रिसिटी बिल पे टैप करोगे, अगर बिल जनरेट हो जाता है तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट पे बिल का ऑप्शन दिखाई देगा और आप पे कर पाओगे।